दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में नहीं थम रहा है बुखार का कहर। कोरोना वायरल, डेंगू, मलेरिया के बीच अब स्वाइन फ्लू की भी दहशत। डॉक्टरों ने कहा घबराना नहीं है, समस्या बढ़े तभी ले परामर्श। जी हाँ, बिहार में बुखार की दहशत है। सामान्य कारण से होने वाले बुखार भी नींद उड़ा रहा है। कोरोना वायरल, डेंगू, मलेरिया के बीच अब स्वाइन फ्लू की भी दहशत है। संक्रमण का डर लोगों की हालत खराब कर रहा है। वायरल भी इतना परेशान करने वाला पहले कभी नहीं था। पहले बिना अस्पताल गए बुखार ठीक हो जाता था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। वायरल में बुखार से तप रहे मरीजों को एडमिट होना पड़ता है। कोरोना के लक्षण वाले बुखार से निपटना बड़ी चुनौती है। आपको बता दें कि राज्य में लोग एक साथ कई बीमारियों के खतरे से परेशान हैं। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका के बीच डेंगू, मलेरिया, वायरल के साथ स्वाइन फ्लू का खतरा है। बच्चों से लेकर हर उम्र के लोग परेशान हैं। सरकारी अस्पतालों में बेड फुल है और मरीजों को प्राइवेट अस्पतालों का सहारा लेना पड़ रहा है। अगली बड़ी खबर, मौसम की मार से फैली बीमारियां जानलेवा बनी। ब्रोंकोलाइटिस से पहली मौत, बत्तीस नए बच्चे अस्पताल में भर्ती। जी हाँ, मौसम की मार से फैली बीमारियां अब जानलेवा बनती चली जा रही है। लगातार तीसरे दिन बच्चों की मौत का सिलसिला जारी रहा। सोमवार को शहर के केजरीवाल अस्पताल में ब्रोंकोलाइटिस से पहली मौत हुई। दो वर्ष के सुदर्शन ने दम तोड़ दिया। वहीं आपको बता दें कि ब्रोंकोलाइटिस व वायरल बुखार के बत्तीस बच्चे सोमवार को अस्पताल में भर्ती किए गए। ग्यारह मरीज एसकेएमसीएच के पीकू में और इक्कीस मरीज केजरीवाल अस्पताल में भर्ती किए गए। वहीं इन दोनों अस्पतालों से तेईस बच्चों को छुट्टी भी मिल गई। कोरोना के बाद अब बिहार में बढ़ा डेंगू का खतरा, तीन दिन में मिले सोलह मरीज, स्वास्थ्य विभाग। जी हाँ, वायरल सर्दी, खांसी और बुखार के बाद अब डेंगू ने लोगों की चिंता बढ़ा दी है। शहर के जलजमाव वाले इलाके में गंदगी और मच्छर का प्रकोप बढ़ने के बाद डेंगू पीड़ित भी तेजी से मिलने लगे हैं। पिछले तीन दिन में सोलह डेंगू पीड़ित की रिपोर्ट सिविल सर्जन कार्यालय को भेजी गई है। तीन डेंगू पीड़ित आईजीएमएस में भर्ती है। अगली बड़ी खबर, स्वास्थ्य मंत्री का ऐलान, वायरल बुखार से पीड़ित बच्चों के बेहतर उपचार के लिए सभी सीएस को किया गया अलर्ट। जी हां, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में वायरल बुखार से पीड़ित बच्चों के बेहतर उपचार के लिए सभी सिविल सर्जन को अलर्ट रहने का निर्देश दिया गया है। साथ ही सभी सदर अस्पतालों एवं मेडिकल कॉलेज सह अस्पतालों में जांच और उपचार की मुकम्मल तैयारी रखने के भी निर्देश दिए गए हैं। इस क्रम में किसी बच्चे में वायरल बुखार, निमोनिया, स्वाइन फ्लू और जेई आदि के लक्षण मिलते हैं तो उस बच्चे की तत्काल नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र पर ले जाकर समुचित जांच और उपचार कराएं। साथ ही उन्होंने कहा कि गंभीर रूप से बीमार बच्चे को बेहतर इलाज के लिए रेफर करने के अलावा संबंधित विस्तृत रिपोर्ट रोजाना मुख्यालय के भेजने का निर्देश भी दिया गया है। वायरल बुखार को लेकर सरकार की त्वरित कार्रवाई का काफी सकारात्मक नतीजे सामने आ रहे हैं। सभी सरकारी स्वास्थ्य संस्थानों में उक्त बीमारियों से बचाव के लिए हर प्रकार की आवश्यक दवाइयाँ, जांच, डॉक्टर एवं नर्सेज की व्यवस्था की गई है। अभी तक राज्य के विभिन्न मेडिकल कॉलेज सह अस्पतालों में वायरल बुखार से पीड़ित बच्चों में से अधिकांश बच्चे स्वस्थ हो रहे हैं। अगली बड़ी खबर, पीएम मोदी के जन्मदिन पर बिहार में कोरोना टीकाकरण का महाअभियान, सीएम नीतीश ने किया ऐलान। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर 17 सितंबर को बिहार में कोरोना टीका महाअभियान चलेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि इसके लिए हम लोग तैयारी कर रहे हैं, बड़ी संख्या में उस दिन लोगों को टीका लगाया जाएगा। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री सोमवार को जनता दरबार के बाद पत्रकारों से बात कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि गाँवों में भी कोरोना टीकाकरण तेजी से चल रहा है। हम लोगों ने छह महीने में छह करोड़ टीका का लक्ष्य रखा है, पर इस अवधि में छह करोड़ से भी अधिक संख्या में टीका लगाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब तक बासठ प्रतिशत वयस्कों को लगा है कोरोना का टीका, सेकेंड डोज लेने वालों की संख्या तेरह लाख के पार। जी हाँ, राज्य में अब तक करीब बासठ फीसदी लोगों को कोरोना का टीका लग चुका है। करीब सात करोड़ बाईस लाख लोगों का टीकाकरण किया जाना है। उनमें से चार करोड़ सैतालीस लाख लोगों ने पहला या दूसरा टीका लगवाया है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार तीन करोड़ उनहत्तर लाख लोगों ने राज्य में अब तक वैक्सीन का पहला डोज लिया है। दूसरा डोज लेने वालों की संख्या अपेक्षाकृत कम करीब अठहत्तर लाख पचास हजार है। स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि राज्य के शहरी क्षेत्र में टीकाकरण का काम करीब करीब पूरा किया जा चुका है। इस वजह से विभाग का सर्वाधिक फोकस ग्रामीण क्षेत्रों में है। बड़ी खबर, बिहार के कई जिलों में बारिश के आसार, पटना केंद्र ने 15 तक के लिए जारी किया अलर्ट। जी हाँ, सितंबर महीने के पहले सप्ताह में बिहार का मौसम अचानक बदल गया और लगा कि मानसून राज्य से रूठ गया है। हालांकि महीने के दूसरे सप्ताह में राज्य का मौसम एक बार फिर से बदल गया है। मौसम में हालिया बदलाव के बाद राज्य में बारिश के आसार फिर से बढ़ गए हैं। पिछले दो दिनों में राज्य के विभिन्न हिस्सों में बारिश हुई भी है और इसके कारण उमस और गर्मी से परेशान लोगों को राहत भी मिली है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने मध्य एवं उत्तर बिहार के अधिकांश जिलों के लिए बारिश का येलो अलर्ट जारी कर दिया है। यह बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, सिवान, सारण, गोपालगंज, पटना, नालंदा, नवादा, गया एवं शेखपुरा के लिए होगा। वहीं 15 सितंबर तक सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, समस्तीपुर और किशनगंज में भारी बारिश की आशंका है। इसके मद्देनजर मौसम विज्ञान केंद्र ने उक्त जिलों के लिए भी अलर्ट जारी कर दिया। इसके अलावा उत्तर बिहार के कुछ जिलों में गुरुवार को भी मेघ गर्जन एवं बिजली चमकने की आशंका है।
दिया है।
बड़ी खबर, बिहार में अब घर घर घूमेंगे स्वास्थ्य सेवक, लेंगे मरीजों की जानकारी, अन्य राज्यों से आने वालों पर रखेंगे नजर। या कोरोना संकट को देखते हुए दूसरे राज्यों से आने वालों पर स्वास्थ्य विभाग नजर रखेगा। इसके अलावा राज्य में घर घर घूमकर स्वास्थ्य सेवक कोरोना मरीजों की जानकारी हासिल करेंगे। विभाग ने यह पहल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश के बाद शुरू की है। सूत्रों के अनुसार स्वास्थ्य विभाग अब नए सिरे से कोविड प्रबंधन की व्यवस्था में जुट गया है। सभी जिलों के डीएम और सिविल सर्जन को निर्देश भी भेज दिए गए हैं। उसमें केरल, महाराष्ट्र और तमिलनाडु से आने वालों पर विशेष नजर रखने के लिए कहा गया है। बिहार के किसानों का एक और कारनामा, धान और दलहन ही नहीं अब मशरूम की खेती में बनाया रिकॉर्ड। जहां मशरूम उत्पादन के मामले में उत्तर बिहार सहित पूरे राज्य ने शानदार उपलब्धि हासिल की है। राज्य में पिछले पाँच साल में 2000 से बढ़कर 22,000 टन उत्पादन तक मशरूम का उत्पादन हो रहा है। पौष्टिकता के साथ ही औषधीय गुण से भरे मशरूम की विभिन्न वैरायटी के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए राजेंद्र प्रसाद कृषि विश्वविद्यालय पूसा लगातार प्रयास कर रहा है। आपको बता दें कि मशरूम उत्पादन में बिहार देश में तीसरे स्थान पर है, पहले स्थान पर उड़ीसा और दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है।
आ है।
बड़ी खबर, सड़सठवीं परीक्षा के लिए बीपीएससी ने बदली नोटिफिकेशन की तिथि, 503 पदों के लिए दिसंबर में होगा एग्जाम। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी ने सड़सठवीं प्रतियोगिता परीक्षा के नोटिफिकेशन की तिथि बदल दी है। अब 20 सितंबर तक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, जिसके तहत सामान्य प्रशासन की ओर से 503 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। 12 दिसंबर को परीक्षा का आयोजन होगा, जिसे लेकर बीपीएससी ने सारी तैयारियां पूरी कर ली है। वहीं आपको बताते चले कि पैंसठवीं बिहार लोक सेवा आयोग मेंस का फाइनल रिजल्ट सितंबर के अंत या अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में आ जाएगा। परीक्षा नियंत्रण अमरेंद्र कुमार ने बताया कि सड़सठवीं प्रतियोगिता परीक्षा के लिए एक हफ्ते के अंदर रिक्तियां आ जाएगी। इस परीक्षा में ग्रामीण विकास पदाधिकारी के सबसे अधिक 133 पद है, वहीं नगर कार्यपालक पदाधिकारी के 110 पद है और बिहार प्रशासनिक सेवा के 88 पद शामिल है। बड़ी खबर, किसानों को आज से मिलेगा फसल नुकसान पर मुआवजा, रबी फसल पर 30 करोड़ की भरपाई। जी हां, बिहार में ओलावृष्टि और अन्य कारणों से किसानों को फसल का जो नुकसान हुआ है उसके लिए राज्य सरकार अब राशि का भुगतान करने जा रही है।
जी।
आज से किसानों को सरकार की तरफ से राशि का भुगतान शुरू किया जाएगा। राज्य सरकार की तरफ से सहकारिता विभाग रबी में हुए नुकसान की भरपाई के लिए आज से किसानों को राशि का भुगतान शुरू करेगा। पिछले खरीफ मौसम में हुए नुकसान की भरपाई के लिए फसल सहायता योजना के तहत किसानों को राशि दे दी गई है। रैयत और गैर रैयत दोनों तरह के उन किसानों के बीच कुल सहायता राशि 226 करोड़ दी जाएगी, जो इसके दायरे में है। लगभग 218 करोड़ 40 लाख रुपए का भुगतान हो चुका है। फसल सहायता योजना में रबी की सहायता राशि दी जाएगी।
गी।
सरकार की इस योजना के तहत खरीफ में राज्य भर के लगभग चार लाख तिरसठ हजार किसान पात्र थे।
इसलिए जांच में इन किसानों का दावा सही निकला। लिहाजा सहकारिता विभाग ने चार लाख सैतालीस हजार सत्तर किसानों के बीच राशि बांट दी है। राशि सभी किसानों के खाते में ट्रांसफर की गई है। शेष बचे किसानों का भुगतान भी एक दो दिन में पूरा हो जाएगा। लालू के बड़े बेटे की छात्रों और युवाओं से अपील। तेज प्रताप यादव ने कहा, 26 नवंबर तक एक लाख लोगों को छात्र जनशक्ति परिषद से जोड़े, 26 नवंबर तक पूरा करे लक्ष्य। बिहार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री व छात्र जनशक्ति परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेज प्रताप यादव ने छात्र युवाओं के नाम अपना संदेश जारी किया है। उन्होंने कहा कि छात्र, युवा और जनता यानी एक लाख लोगों को लीगल कम्युनिकेशन रिसर्च के माध्यम से 26 नवंबर 2021 यानी संविधान दिवस तक जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। इस लक्ष्य को प्राप्त करने की अपील उन्होंने युवाओं से की है। कहा कि एक प्रखंड में चार मंडल टीम का गठन किया जाएगा। इसमें प्रत्येक वार्ड से एक प्रतिनिधि का चयन कर छात्र जनशक्ति के बिहार राज्य परिषद को भेजकर राष्ट्रीय जनता दल को मजबूती प्रदान किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, रघुवंश बाबू की पुण्यतिथि पर तेजस्वी ने दी श्रद्धांजलि। कहा, रघुवंश बाबू को राजकीय सम्मान मिलना चाहिए। पूर्व केंद्रीय मंत्री स्व रघुवंश प्रसाद सिंह की कल पहली पुण्यतिथि थी। इस मौके पर आरजेडी नेता तेजस्वी यादव मुजफ्फरपुर पहुंचे, जहां दिवंगत नेता रघुवंश सिंह की प्रतिमा का अनावरण किया। इस मौके पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने उन्हें श्रद्धांजलि दी और याद किया। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सरकार से मांग किया कि रघुवंश बाबू को राजकीय सम्मान मिलना चाहिए और उनकी पुण्यतिथि को राजकीय समारोह के रूप में मनाया जाना चाहिए। तेजस्वी ने कहा कि बिहार में प्रधानमंत्री सड़क योजना के तहत जितने भी सड़क का निर्माण हुआ है, उसमें रघुवंश बाबू का बड़ा योगदान है। रघुवंश बाबू निराश होकर बैठने वाले व्यक्ति नहीं थे, बल्कि चुनौतियों का सामना करने वाले व्यक्ति थे। हर अन्याय के खिलाफ वे लड़ाई में सबसे आगे रहते थे। वे कहते थे कि हाथ पर हाथ धरकर हक की लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती है। अगली बड़ी खबर, बिहार में सकरी और नाटा नदियों को जोड़ने की तैयारी, नवादा, शेखपुरा और नालंदा को होगा फायदा। जी हां, दक्षिण बिहार में सकरी और नाटा नदियों को जोड़ने की संभावनाओं पर काम हो रहा है। इसमें मुख्य रूप से तीन जिलों नवादा, शेखपुरा और नालंदा में करीब साठ हजार हेक्टेयर में सिंचाई क्षमता विकसित होगी। वहीं उत्तर बिहार में भी बागमती, बूढ़ी गंडक व नून सहित अन्य नदियों को भी जोड़ने की संभावना तलाशी जा रही है। अगले डेढ़ महीने में यह काम पूरा हो जाएगा। आपको बता दें कि फिलहाल पायलट प्रोजेक्ट के रूप में सकरी और नाटा नदियों की जोड़ने की परियोजना के सफल होने पर अन्य नदियों को भी जोड़ने की संभावनाओं पर काम होगा। इसके लिए जल संसाधन विभाग के इंजीनियरों और विशेषज्ञों की टीम काम कर रही है।
और अंत की बड़ी खबर, काम पर लौटे बिहार में नगर निगम के स्थायी सफाई कर्मचारी, दो दिन के भीतर शहर में बहाल होगी सफाई व्यवस्था। जी हां, पटना नगर निगम के सभी स्थायी सफाई कर्मचारी सोमवार देर शाम तक कार्य पर लौट आए हैं। नगर आयुक्त हिमांशु शर्मा के साथ करीब घंटे भर चली बैठक के बाद कर्मचारियों ने ड्यूटी पर लौटने के संबंध में अंचलों को सूचित कर दिया है। कर्मियों के काम पर लौटते ही सभी अंचलों में पुरजोर तरीके से साफ सफाई का कार्य प्रारंभ हो गया है। पुलिस बल की तैनाती के बीच सड़कों से कूड़ा उठाव का कार्य प्रारंभ कर दिया गया है एवं नगर आयुक्त महोदय के निर्देश अनुसार दो दिन के भीतर पूरे शहर में सफाई व्यवस्था संपूर्ण रूप से बहाल कर दी जाएगी। आज के लिए आपका सवाल, आपके अनुसार बिहार में सबसे ज्यादा मशहूर जगह घूमने की कौन से है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।